नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP Police Constable की आपकी वैकेंसी कब आने वाली है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सभी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल Netizen Tutor को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही अगर आपको हमारी इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, मेरे अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश में कांस्टेबल और फायरमैन की भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन जारी होने में अभी थोड़ा और समय लग सकता है। इस भर्ती के लिए अभी परीक्षा एजेंसी के चयन की प्रक्रिया चल रही है। उत्तर प्रदेश में कांस्टेबल और फायरमैन के छब्बीस हज़ार तीन सौ बयासी पदों पर होने वाली भर्ती में शामिल होने के इच्छुक अभ्यर्थियों को अभी नोटिफिकेशन के लिए थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। दरअसल इस भर्ती के आयोजन के लिए परीक्षा एजेंसी के चयन की प्रक्रिया अभी पूरी नहीं हुई है और उत्तर पुलिस प्रदेश पुलिस पुलिस भर्ती एवं UPPBPB के ने इसके लिए टेंडर भरने की तारीख को फिर से आगे बढ़ा दिया है। बोर्ड द्वारा 4 मार्च 2022 को जारी किए गई नई नोटिस के मुताबिक परीक्षा आयोजित करने के लिए इच्छुक कंपनियाँ अब 15 मार्च 2022 तक अपनी निविदा बोर्ड के सामने प्रस्तुत कर सकती हैं। बोर्ड द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक भर्ती के आयोजन के लिए सिर्फ एक ही एजेंसी ने अभी तक अपनी निविदा प्रस्तुत की थी, इसलिए बोर्ड ने इच्छुक कंपनियों को फिर से टेंडर भरने का मौका दिया है। अभ्यर्थी को इस भर्ती से जुड़े अपडेट्स के लिए आप कांस्टेबल इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी होने में अभी थोड़ा और समय लग सकता है। दरअसल परीक्षा एजेंसी के चयन के लिए फिर से टेंडर प्रक्रिया शुरू किए जाने की वजह से इसमें अभी और समय लगने वाला है। इस भर्ती के आयोजन के लिए बिना परीक्षा एजेंसी के चयन के नोटिफिकेशन नहीं जारी किया जा सकता है, इसीलिए यह उम्मीद जताई जा रही है कि परीक्षा एजेंसी के चयन के बाद ही UPPBP इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी करेगी। साथ ही दोस्तों, अब देखते हैं कि आयोग क्या व्यवस्थाएं करने वाला है इस भर्ती को पूरी करने के लिए। इस भर्ती का सही तरीके से आयोजन करवाने के लिए UPPBPB ने अभी से भी तैयारियां शुरू कर दी हैं। दरअसल परीक्षा एजेंसी के चयन के लिए जारी किए गए नोटिस के मुताबिक इस परीक्षा के दौरान अभ्यर्थियों की बायोमेट्रिक पहचान कैप्चर करनी होगी और साथ ही परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी या वीडियो रिकॉर्डिंग की भी व्यवस्था करनी होगी। इसके अलावा डीबी और पीएसटी के दौरान भी अभ्यर्थियों को बायोमेट्रिक पहचान की व्यवस्था से गुजरना होगा। अब बात करते हैं दोस्तों, कौन से अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। UP Police Constable तथा फायरमैन के पदों पर होने वाली भर्ती के लिए बारहवीं पास अभ्यर्थी को आवेदन का मौका दिया जा सकता है। साथ ही इस पद पर आवेदन करने के लिए उम्र सीमा 18 से 22 साल तक हो सकती है। हालांकि ज़रूरी योग्यताओं के संबंध में पूरी जानकारी नोटिफिकेशन जारी के होने होने के बाद ही सामने आएगी। तो दोस्तों, अभी आपका टेंडर दोबारा कंपनियों को दिया गया है, तो अभी आपका इसका इसमें नोटिफिकेशन आने में बहुत टाइम थोड़ा और वेट आपको करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी तक एक ही कंपनी ने आंसर दिया था। तो दोस्तों, अभी इसमें टाइम लगने वाला है आपकी वैकेंसी में। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही अपडेट, मिलेंगे अगले वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.